Hi friends, welcome to Dakshin Swad. तो चलो आज हम बनाते हैं beans thoran. ये French Beans और नारियल का एक सब्जी है जो कि चावल के साथ खाया जाता है। तो चलो शुरू करते हैं। तो beans thoran बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ बीन्स लिए हुए हैं, French Beans लिए हुए हैं और एक प्याज लिया हुआ है। तो बीन्स को अच्छी तरह वॉश करने के बाद उसको बिल्कुल बारीकी से बिल्कुल छोटे-छोटे पीसेस में हमें काटना है। तो बीन्स अभी यहाँ पर सारा कट गया है, आप देख सकते हैं, बिल्कुल बारीकी से काटिएगा इसको। और इसी तरह से हमने जो प्याज लिया हुआ है उसको भी बारीक काट लीजिएगा। ये बहुत ही जल्दी बनने वाला एक side dish है और बहुत ही healthy side dish है। हम इसी तरह से बहुत सारे चीज़ों का तोरन बना सकते हैं। आप साउथ का recipe नारियल के बिना तो बिल्कुल अधूरा है। उसके लिए एक मिक्सी के जार में आप नारियल ले लीजिए। तो मैंने यहाँ पर आधा कप से थोड़ा कम नारियल लिया हुआ है, आप आधा कप तक नारियल ले सकते हैं। अब इसमें सवा टीस्पून हल्दी पाउडर और आधा टीस्पून रेड चिली पाउडर डाल दीजिए। कुछ करी पत्ते डाल दीजिए और आठ से दस लहसुन डाल दीजिए। लहसुन डालना वैसे तोरन में बहुत ही इम्पोर्टेंट है, लेकिन अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं। तो हमें इसको बिल्कुल फाइन पेस्ट ग्राइंड करने की ज़रूरत नहीं है, बस कुछ सेकंड्स के लिए इसको आप पल्स कर लीजिएगा। अब एक पैन या कढ़ाई ले लीजिए, इसमें आप एक से दो टीस्पून तक तेल डाल दीजिए। तो मैंने यहाँ पर नारियल का तेल डाला हुआ है, आप कोई भी तेल ले सकते हैं, लेकिन अगर आपको ऑथेंटिक टेस्ट चाहिए तो आप नारियल का तेल ही यूज़ कीजिएगा। अब इसमें आधा टीस्पून सरसों डाल दीजिए। सरसों को स्प्लैटर होने दीजिए। जैसे ही सरसों स्प्लैटर हो जाएगा उसमें सूखी लाल मिर्च और करी पत्ता डाल दीजिए। हल्का सा इसको सौटे कर लीजिए। अब इसमें हमने जो नारियल का मिक्सचर बना के रखा हुआ है वो डाल दीजिए। अब इसको कुछ सेकंड्स के लिए आप हल्का सा सौटे कर लीजिए। इसके बाद हमने जो बीन्स और प्याज काट के रखा हुआ है वो डाल दीजिए।
अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए और सारा अच्छी तरह मिला दीजिए। और इसमें थोड़ा सा पानी डालिए, तो दो तीन स्पून पानी डालिएगा, बहुत कम मात्रा में पानी डाल दिएगा, या फिर आप पानी थोड़ा सा स्प्रिंगल करके भी दे सकते हैं। बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा, बस इतना पानी डालिए कि अच्छी तरह कुक हो जाए, क्योंकि तोरन जो है बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। कुक होने के बाद इसमें पानी ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, बीन्स भी बहुत जल्दी कुक हो जाता है। अब सारा अच्छी तरह मिला दीजिए और ढककर इसको कुक होने दीजिए। अब इसको लो फ्लेम में कुक कर लीजिए। तो बीच में इसको खोलकर आप चेक कर लीजिए, अगर पानी बिल्कुल ड्राई हो गया है तो थोड़ा और पानी आप स्प्रिंकल कर कर दे दीजिए और सारा एक बार और मिलाकर इसको कवर कर कर कुक कर लीजिए। तो जब तक बीन्स अच्छी तरह कुक हो जाता है, जब तक टेंडर नहीं हो जाता, तब तक आप इसको बीच-बीच में हिलाते और चेक करते रहिएगा, क्योंकि पानी इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, इसलिए नीचे से जल सकता है, तो इसीलिए आप चेक कर लीजिएगा बीच में। हेल्थी और बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी beans thoran यहाँ पर बिल्कुल तैयार है, है ना। बहुत ही आसानी है, चावल के साथ बहुत ही अच्छा एक कॉम्बिनेशन है। तो जाते-जाते मेरे चैनल को याद से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो ऐसे ही delicious, हेल्थी और झटपट बनने वाले रेसिपी के साथ फिर आपसे मिलती हूँ। Thank you and bye.